कि स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल ट्रैवलिंग फारमर्ज में प्लीज इसको शेर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को वाच करें और आने वाले वीडियो के लिए बैल का इकन जुरूर दबादें तो आज की वीडियो है दोस्तों मलेशिया के वीजा के रिगार्डिंग मलेशिया का वीजा इंडियन के लिए टूरिस्ट वीजा सिंगल एंट्री वी फुल डिटेल्स के साथ क्या उसकी लेटेस्ट न्यूज है क्या न्यूज आई है उसकी और उसकी सारी डिटेल्स रिफंड रिक्वार्मेंट क्या रहेगी आपको आपके पास प्यावक आपको क्राद करना हैं मलेशिया विजा ट्र फूराइट्स द्लेस्ट फ्रेशन्यस यड़ तो सबसे पहले यह होगा आपके पास एंडियन पासपुर्ट होल्डेस नाव ट्रावल्ड मलेसिया विजा फूर वापिस को एक्स्टेंड नहीं करा सकते हैं आपको 15 दिन के अंदर आपको वापिस आना ही पड़ेगा तो अब बात करते हैं दोस्तों वीजा के बारे में वीजा कैसे लेना है तो आपको फिर से टाइप करना है वीजा मलेशिया वीजा फॉर इंडियंस गोल गे अंदर अब गरते हैं तो आप नीचे जैसे जाएंगे नीचे इनकी कहीं सारी वेब साइट्स आएएंगे जो वीजा प्रोवाइड करते हैं लेकिन जो इनकी ऑफिशल वेब साइट है वो है विंडोज मलेशिया.mi नीचे है वीफस ग्लोबल जो इंडिया के लिए काम करती है तो तो आपने करना है आपने करना है आमनूंफ इसके बाद आपने बापने प्लिक नेकरन करना बापिस आप नेकरम है तो यह भी अपर्मधे की ट्रेट्रेक सानेवा already ट्रस्पोड करेंगे तो यह सारा मैं खोल लिए गाया उसके बालेए बहुत है속 आपका अपना गीवन नेम जो आपका पास्पोर्ट पे होगा यह सारी डिटेल्स पास्पोर्ट की ट्रेयर्ज भरनी आपने ट्रैवलिंग फार्मल का सरनम है तो ठीग है नहीं तो रहने दीजिए नैशनलिटी इंडिया आगी पास्पोर्ट नंबर भर देना है अपने उसके बाद अपका जेंडर उसके बाद अपकी डेट ओफ बर्त डेट ओफ बर्त के बाद आएगा आपका अड्रेस अपना कंब्लीट अड्रेस जो भी अपका स्ट्रnte नेम वगर है सब कुसिए बर देने उसके बाद आपका पिन कोड आएगा पिन के बाद आपकी आगी city उसके बाद country इंडिया फॉन नमबर बर दें आपका जिस पे आपको message वगरा आ सकते हैं उसके बाद आपने अपनी login information बरनी है जुरूर याद रखें क्योंकि यह आपकी जैसे आप returning user करेंगे तो उस समय आपको यही information मांगेगा यह मैंने अपना form पहले भर रखा था इसलिए उसके बाद आप अपना password भरें password भरने के बाद आपको निचे यह capture रहा है इसको भरें यह case sensitive होता है इसको ध्यान से देखके भरना आपको register करेंगे ना उसके बाद आपको mail आजेगी mail के उपर आएगा आपके पास welcome to e-visa your e-visa account has been created successfully click here जैसे आप click करेंगे आपका account verify हो जेगा तो यहां से बंद करके आप फिर से इसको उसी पे chrome पे खोल सकते हैं जो भी आप web browser यूज़ कर रहे हैं अब दुबारा से आपको वहीं जाना है returning user वाले page भे अब आप returning user भे click करेंगे तो अब आप से यह login information माँगेगा जो भी आपने पहले दी थी पिछले page पे आपकी email वरनी है आपको यहां पे और उसके बाद आपका password जाएगा उसके बाद आपका फिर से capture जाएगा यह capital और small letters देखके बरें नहीं आपका यह fail हो जाएगा उसके बाद आप जैसे ही sign in करेंगे तो आप यहां पे दो visa आएगे पहला e visa यह होता है यह भी basically tourist visa ही है लेकिन यह मिलता है आपको 30 दिन के लिए यह 30 दिन से ज्यादा नहीं मि बिलता है जैसे अगर आपको महिना लगाना है वहाँ पे 30 दिन के अंदर अंदर आपको return करना है तो आप यह यह visa apply करें इसकी फीज रती है 200 और 80 डॉलर 80 रिंगिट 200 रिंगिट इसकी total फीज है और जो हमने अब apply करना है ENTRI program visa waiver program है जिसके हमने न्यूज भी पड़े थी इसकी फीज सिर्फ 160 रिंगिट है और यह आपको 15 दिनों तक ही 15 दिनों तक के लिए ही मिलता है उसके ज्यादा आप इसको एस्टेंडर नहीं करा सकते जैसे ही आप इसपे क्लिक करेंगे enroll ENTRI program पे आपको क्लिक करना है जैसे ही आपको इसपे क्लिक करेंगे आपको सारण नोटिस आजेगा इसके उपर basically requirement बताई हुए है कि आपको flight tickets की requirement में तो आने और जाने की और निच्चे requirement की immigration आपसे क्या कर सकती है एयर पर और लैंड बॉर्डर पे आपको सबसे पहले चाहिए ENTRI नोट जो आपका वीजा होगा जो आप यह अपलाई करोगी mail पे वीजा आजेगा boarding pass confirmed tickets sufficient funds cash deposit credit card यह सब कुछ जो इसके अंदर देरखाई है चल जेगा और complete travel itinerary तो आप मलेशय के अंदर कितने दिनों के लिए और आप पर दे आप वहां पे क्या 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 क्रेंगे और proof of residence या निकि आप मलेशय में कहा रहने वाले हैं उसके बाद आपको प्रसीड करेंगे तो आपका यह account successfully बन चुका है इसके अंदर आपकी details आजेंगी इसके बाद आपने करना है apply new पे visa के लिए जैसे ही आप apply new करेंगे यह form आजेगा अपने भरनी है यहां पर अपनी photo upload करनी है फोटो की requirements आपको मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि आपकी क्या requirements रहेंगी बकि आप details यहां पर जो भी है पढ़कर अपनी details भर सकते हैं पासपोर्ट की photo front back की flight determination होगी आपकी कि आपने वह यह आपकी print out होगा जो भी flights का कि आपने आने-जाने की flights का जो भी है उसके अंदर आपकी details होगी आपकी passport details होगी issuance date, expiry date, last exit date, last exit date में आपने यह डालना है कि आपने पिछले बार अगर कहीं visit किया है तो आपने वह देश कब छोड़ा था और निच्चे आजएगी आपकी arrival date Malaysia के इस सारी आप पढ़के बड़ा simple सा form है पढ़के आप सारी details डाल सकते हैं इसके अंदर और आपकी departure की date Malaysia से आप cover departure कर रहे हो transit आपका है कि नहीं आपने यह डालना है कि आप जैसे Singapore से आ रहे हो या Thailand से आ रहे हो तो वो country डालनी है जैसे आप इंडिया से पहले Singapore या Thailand के तब यहां पे वो डालना है नहीं अगर आप direct Malaysia जा रहे हो तो no transit आएगा और उसके बाद entering we are air land या air से कर रहे हो land से entry कर रहे हो Malaysia के अंदर वो आजेगा country of destination आपका अगर आप कहीं आगे जा रहे हो Malaysia से वो आजेगा नहीं तो आपका इंडिया ही जाएगा बापिस अगर आप इंडिया ही जा रहे हो तो और नीचे आगे आपका address इंडिया में और address in Malaysia जहां भी आप रुक रहे हो hotel वगएगा उसका address उसके बाद निचे आगया आपका payment method यह क्या वीजा भी accept करते हैं और mastercard भी accept करते हैं तो आप इन दोनों में से कोई भी choose कर सकते हो उसके बाद जब आपका इस सारा form आप भर लोगे तो अगले अगले पेज पर चले जाओगे अगले पेज पर आएगा photo editor जो अपने photo की dimension आपने दी होगी वह borderless photo होगी आप उस पर कोई भी frame नहीं होगा तो simple borderless photo आप upload करना ताकि अगले अगले section में editor में वो edit हो सगे उसके बाद review होगा आपका form का जो आपने भर है वो payment होगी वहाँ पे अपने payment करनी है उसके बाद end में जाकर आपका form आपका visa के लिए जो application वो complete होगे submit होजेगी वो जो की आपकी आपका visa उसके बाद एक एक गंटे से लेकर एक दिन के अंदर अपकी mail के उपर आजेगा अब आपने visa कैसे check करना है कि मेरा valid है या नहीं तो आपने फिर से वो उसी page पर जाना है जहाँ पर आप देखना यहाँ पर लिखा होगा है चेक visa authenticity आपने यहाँ पर पास्पोर्ट नंबर डालना है sticker नंबर डालना है जो आपका visa के उपर होगा अपने select करना है कि आपका visa कौन सा था या ENTRI था उसके बाद आपने capture डालना है निचे उसके बाद आपने डालना है I have obtained my ENTRI और चेक करना है उसके बाद यह आपको सारी details बता देगा अब बात करते हैं कि आपकी requirement, fund requirement वगयरा क्या रहेगी मलेशिया के immigration के लिए फिर से आपको वह सर्च करना है नीचे आप जैसे ही जाएंगे नीचे आएगा VFS Global इसके जैसे है आप इसके उपर क्लिक करेंगे आपको क्लिक करना है All about your visas के उपर All about your visas के उपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहां तीन टाइप के visas आपको बताता है सबसे पहले visa on arrival यह उनके लिए होता है जो Thailand, Singapore और Indonesia से Malaysia के अंदर एंटर करते हैं और यह इनके वह designated borders है जहां से आप एंटर कर सकते हैं एर और land के दूसरा है आपका visa with reference यह उनको मिलता है जो जैसे कोई काम करता है वहां पर या student है या social visit temporary work के लिए वहां जा रहा है यह उनको मिलता है और जो tourism के लिए जो normal जा रहा है उनके लिए होता है visa without reference इसारी इसकी details हैं भी किस-किस तरीके से हम जा सकते हैं और इसके लिए सबसे पहले होता है documents के अगर required रहते हैं आपने यह आपका form है जो form में इसे चौते नंबर पर देर का यह form में इसके पर भरके देना होता है आपको block letters में अगर आपको sticker visa चीए उसकी requirements है और main जो requirements इसे ENTRI पर भी काम करेंगी minimum 30,000 balance तीन महिने की bank statement आपकी चाहिए उनको minimum 30,000 balance एक person के लिए 60,000 अगर दो हैं या family जा रही है उनके लिए उसके बाद तो यह आपकी सारी requirements रहेंगी अगर आप per person travel कर रहे हैं तो 30,000 तीन महिने की bank balance आपका statement ज़रूर carry करें अपने साथ और बाकी भी अपना financial document साथ में carry करें आगे आत्या photo की specifications photo की specifications आप video pause आपके पढ़ सकते हैं यह आपकी requirement रहेगी सारी आपकी द्यान में रखके जरूर लेके जाएं अपनी photo इसी तरह से आप अपनी photo पिचवा सकते हैं जो आपकी requirements इसनों ने देर की है अगर आपको यह वीडियो की जानकारी अच्छे लगी है तो वीडियो को प् पिजास के रिगाणिया हम भी मिलेगी तब तब के लिए good bye